तिमाही नतीजों पर बातचीत के लिए हमारे साथ LIC का मैनेजमेंट है। हमसे खास बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद है LIC के MD Siddhartha Mohanty sir. Sir, सबसे पहले तो हमारे साथ जुड़ने के लिए आज बहुत बहुत शुक्रिया। सर, नतीजे जो पेश किए आपने तिमाही नतीजे, उसमें क्या मेजर हाइलाइट्स रही और जो नॉन पार सेगमेंट में जो हम ग्रोथ देख रहे हैं, क्या ये सस्टेनेबल है और इसके पीछे क्या वजह रही?
धन्यवाद अनुराग। आप जैसे देखेंगे पिछले तिमाही जो है नौ महीने का जो दिसंबर में तिमाही खत्म हुई उसमें LIC ने अच्छा ग्रोथ दिखाया है और पूरे बिजनेस पर भी अच्छा ग्रोथ दिखाया है। और खास करके आप जैसे बताया नॉन पर नॉन पर सेगमेंट खास करके हम जैसे IPO के बाद ये फोकस नॉन पार के ऊपर रहा है LIC का, क्योंकि LIC जो है शुरू से पार बिजनेस ज़्यादा करती थी, पार डोमिनेंट, लेकिन सिस्टमेटिकली हमने हमारे इन्वेस्टर को भी आश्वासन दिया कि धीरे धीरे जो है इसमें बदलाव आएगा। और आप देखेंगे सात सेवन पॉइंट वन टू जो था फर्स्ट क्वार्टर, वो बढ़ के आज के तारीख में नाइन पॉइंट फोर फाइव है नॉन पार का शेयर टू टोटल बिजनेस। और इसका एक मुख्य कारण जो मैं बताऊंगा कि मार्केट में हमने पिछले कई महीनों में नया प्रोडक्ट जो कि कस्टमर हमारे ग्राहक के बीच बहुत रुचि रखेगा, ऐसे ऐसे प्रोडक्ट लाए हैं और हमारे फील्ड फोर्स को भी अच्छे ट्रेनिंग दिए हैं ताकि नॉन पार का धीरे धीरे बढ़ोतरी होगी।
सर, मार्जिन की बात करें, वीएनबी मार्जिन जो लिस्टिंग के समय 9% था, अब आप 15% तक पहुंच गए हैं, तो क्या इस पूरे वित्त वर्ष का जो टारगेट रहेगा वो इससे ज्यादा ही रहेगा और आगे चल के FY24 के लिए उसका आप क्या गाइडेंस दे रहे हैं?
ये देखिए, मार्जिन की जहां तक बात है, आप देखेंगे 9% से लेके अभी 14.6 नियरली 15 के आसपास हम लोग पहुंच रहे हैं। और ये हमारा प्लान्ड वे में हम कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि जो हमारा शेयर होल्डर शेयर होल्डर का आस्था LIC के ऊपर बना रहे और LIC जो है अच्छा मार्जिन कमाए, उस हिसाब से हम मार्केट में प्रोडक्ट दे रहे हैं। जैसे अभी हमने बताया कि नॉन पार का प्रोडक्ट दिया है, उसमें मार्जिन अच्छा रहता है नॉन पार प्रोडक्ट, और खाली मार्जिन के लिए ही, कस्टमर के लिए भी उसका बहुत ही रुचि रहता है, कस्टमर का इंटरेस्ट भी बहुत है नॉन पार प्रोडक्ट में। तो प्लान्ड वे में हम लोग इसके ऊपर ध्यान दे रहे हैं और आने वाले समय में भी आप देखेंगे जो अगला तिमाही, जो साल का आखिरी तिमाही है, मुझे पूरा अंदाजा है कि निश्चित रूप से इसमें वृद्धि होगी।
यस सर। तो सर, आप कह रहे हैं कि आपका जो पार पे नॉन पार पे शेयर है और मार्जिन है, इस पे दोनों पे जो आपने लिस्टिंग के वक्त गाइडेंस दिया था उस सही दिशा में आगे बढ़ रहा है।
सही दिशा में पूरा आगे बढ़ रहे हैं। आप देख सकते हैं डाटा के हिसाब से आप देख सकते हैं हम उसी दिशा में बढ़ रहे हैं और मैं पूरा मुझे विश्वास है कि इसी दिशा में जो हमने कमिटमेंट किया है उसको हम पूरा करने में सक्षम रहेंगे।
और सर, परसिस्टेंसी रेशियो की बात करें तो वहां पर किस तरह का सुधार दिख रहा है और उसके लिए कुछ और LIC ने स्पेशल कदम उठाए हैं क्या?
देखिए, परसिस्टेंसी जो है इसमें भी हमारा प्रयास रहा है वृद्धि होने का। तेरह महीना और इकसठ महीने का जो परसिस्टेंसी, इकसठ महीने में हम इंडस्ट्री में सबसे बेहतर LIC का परसिस्टेंसी रहा है, तेरह महीने में भी इम्प्रूव हुआ है।
और परसिस्टेंसी के लिए समय समय पर हम बहुत सारा प्रयास कर रहे हैं, खास करके जो रिवाइज बुक वैल्यू
तीस हजार करोड़ का जो वो उसमें सर कितना पॉजिटिव डायनेमिक है,
वो एग्जैक्ट नंबर, क्योंकि वो डायनामिक है, कभी थोड़ा बढ़ता है कभी गिरता है, लेकिन आज के तारीख में, अभी के तारीख में मैं आपको आश्वस्त करूंगा ये बहुत अच्छा पॉजिटिव है।
अच्छा पॉजिटिव है। ये सर हम देख रहे हैं पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया से लेके कुछ LIC के दफ्तर के बाहर भी धरना प्रदर्शन वगैरह हुए थे, तो उसमें आप कहना चाहते हैं कि वैसी कोई शंकाएं नहीं है जिस तरह से पूरा एक तरह का बातचीत चल रही है वो?
नहीं देखिए, हम लोगों का जो इन्वेस्टमेंट नॉर्म्स है, LIC जो है, LIC ये इधर उधर बातें सुन के इन्वेस्ट नहीं करती है।
हम्म, अच्छा,
हमारा आईआरडीए नॉर्म, इंश्योरेंस एक्ट और हमारा इंटरनल एसओपी, वो सब नॉर्म के मुताबिक हमारा इन्वेस्टमेंट होता है। और जैसे मैंने बताया लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट होता है। हम ऐसा नहीं कि आज शेयर हमने खरीदा बढ़ गया इमीडिएटली बेचो प्रॉफिट करो, वो भी नहीं है, या शेयर इमीडिएटली नीचे गया बेच के निकल जाओ, वो भी नहीं है। लॉन्ग टर्म व्यू लेते हैं। हम लोग चाहते हैं ऑब्जेक्टिव क्या है, ऑब्जेक्टिव है हमारे जितने भी स्टेक होल्डर्स है, पॉलिसी होल्डर हो, शेयर होल्डर हो, उनको सबसे बेस्ट रिटर्न दिया जाए और उनका पैसा जो है सुरक्षित रहे।
हम्म,
पैसा सुरक्षित रखना पहला, नेक्स्ट है बेस्ट रिटर्न देना।
तो,
ये ये ऑब्जेक्टिव के साथ हम काम कर रहे हैं। तो ये ऊपर नीचे जो होता है उसमें हम लोग कोई व्यथित नहीं होते, हम लोग पूरा नजर रखे हैं।
तो हाल के दिनों में सर कोई भी जो अदानी के अंदर एक्सपोजर वगैरह उसको आपने कुछ भी कम नहीं किया, वो वैसा का वैसा ही बना हुआ है। और
नहीं देखिए, अभी जो स्थिति था अभी वही है और आज के तारीख में पॉजिटिव है, मैं जैसे बताया पॉजिटिव है।
सर, सर एक और जो आपकी कल कॉन कॉल थी वहां पे कहा गया कि आप आने वाले दिनों में बातचीत करेंगे मैनेजमेंट से, तो किस तरह की बातचीत होगी, क्या जानकारी लेना चाहेंगे और अभी तक क्या जानकारी जुटाई है
हम्म देखिए, अभी जो है हमारा जो इन्वेस्टमेंट डिपार्टमेंट है वो उनके संपर्क में है, उनके साथ जो है पत्राचार और सब रहा है और वो लोग भी उनके साथ बातचीत करेंगे, समझेंगे कि एक्चुअल क्या मसला क्या है। तो सो that क्योंकि हम लोग बड़े इन्वेस्टर है तो हमको भी कंफर्ट कंपनी की तरफ से चाहिए, इसलिए हम लोग उनके साथ एंगेज करेंगे।
वो आने वाले दिनों में, उसकी कोई टाइमलाइन सर?
हाँ, टाइमलाइन ऐसा नहीं, अभी तो बोर्ड, हमारा बोर्ड मीटिंग अभी रिजल्ट आपके सामने बैठे हैं, तो अभी वो डिपार्टमेंट है, कंसर्न डिपार्टमेंट, वो लोग करेंगे।
सर एक बजट पे आऊंगा, बजट के अंदर जो एक इंश्योरेंस से जुड़ा हुआ ऐलान हुआ है पांच लाख से ज्यादा प्रीमियम करने पे, तो उसका कितना इंपैक्ट होते हुए आप LIC पे देख रहे हैं, आपके ओवरऑल कारोबार पे देख रहे हैं?
अभी देखिए, आप अगर टैक्स के साथ इंश्योरेंस को जोड़ेंगे, क्योंकि अभी जो बजट में अनाउंस किया गया है कि भाई पाँच लाख से जो प्रीमियम ज़्यादा देते हैं वो भी पॉलिसी, कौन सा पॉलिसी, जो पॉलिसी एक चार दो हज़ार तेईस या उसके बाद जो पॉलिसी ली जाएगी, है ना, पिछले पॉलिसी का नहीं है।
देखिएगा
डिटेल अभी आएगा, डिटेल आया नहीं, बहुत सारा विचार विमर्श हो रहा है, आर्गुमेंट और ये सब ओपिनियन लोग दे रहे हैं। तो जहां तक LIC के सवाल है, हमने पहले भी बताया है कि हमारा जो है इसमें जीरो पॉइंट वन टू परसेंट, मतलब बहुत ही कम है लोगों का।
बहुत कम,
और खास करके आप देखें पूरे हिंदुस्तान का भी आप आंकड़ा देखो, लोग जो बीमा करते हैं, ये हमारा भ्रम है कि भाई टैक्स बचाने के लिए बीमा करते हैं। पूरे देश में मुझे लगता है कि टैक्स पेयर का संख्या कितना, लगभग छह करोड़ आसपास होगा।
छह करोड़, हाँ,
LIC की खाली पॉलिसी जो है, पॉलिसी होल्डर है बीस करोड़ से ज्यादा है, तो छह करोड़ लोग क्या बीस करोड़ पॉलिसी, वो तो नहीं हो सकता है ना।
बीस करोड़ ज्यादा, बिल्कुल।
तो लोग जो है बीमा लेते हैं, बीमा का जो फायदा है, लाइफ रिस्क, रिस्क कवरेज है और एक सुरक्षा है, वो जो है
सर, तो आप ये भी कहना चाहते हैं कि जो अब सरकार ने न्यू टैक्स रिजीम पे ज्यादा फोकस किया है तो उसको, उसके बाद ये माना जा रहा है कि लाइफ इंश्योरेंस कंपनियों के लिए नेगेटिव है क्योंकि, अ, लोग इतना पॉलिसीज वगैरह नहीं लेंगे, लेकिन आपका ये कहना है कि LIC पे इसका कोई असर नहीं होगा, न्यू टैक्स में कोई जाए या, अ, पुरानी टैक्स में रहे।
LIC के ऊपर असर जो है बहुत नेग्लिजिबल, इनसिग्निफिकेंट, पता नहीं चलेगा कि क्योंकि ये है। और न्यू टैक्स रेजिम जो आएगा, आप देखिए इंश्योरेंस इंडस्ट्री जो है एज ए होल ग्रो करेगा डेस्पाइट न्यू टैक्स रेजिम।
हम्म, हम्म।
जो धारणा है कि भाई टैक्स के लिए लोग, आप टैक्स आज अभी धीरे धीरे जिस दिशा में चल रहा है, आप देखेंगे कि टैक्स इंसेंटिव धीरे धीरे खत्म हो रहा है। बहुत सारे जो है पिछले यूलिप से भी गया था।
हाँ, हाँ।
और ये, और ये जो अभी का जो टेन टेन डी का जो आप जिक्र कर रहे हैं, जो पांच लाख का टेन टेन डी खाली बाकी इंश्योरेंस में लागू नहीं होता है।
हाँ।
जैसे एनुइटी पॉलिसी, उसमें टेन टेन डी नहीं है, यूलिप में नहीं है, टर्म इंश्योरेंस में नहीं, उसमें वो नहीं जमता है।
हाँ। हाँ। नहीं लगता है।
जहां इन्वेस्टमेंट रिलेटेड हो जाता है तो वहां कंसेशन दिया गया था। अभी जो है एक लिमिट बढ़ाया गया है कि भाई पांच लाख से, तो इसीलिए मुझे लगता है कि इसका असर बहुत ही मिनिमल, वेरी इनसिग्निफिकेंट असर रह सकता है कुछ कंपनियों पर। इंडस्ट्री एज होल बहुत मार्जिनल रहेगा, बट मेरा यह धारणा है कि industry as a whole will grow.
sir, Ten ten D की आपने बात की तो नए नियम लागू होंगे एक अप्रैल 2023 से, तो उससे पहले अभी आपके पास करीब, अ, डेढ़ महीने का वक्त है, तो वहां कुछ स्ट्रेटजी होगी कि जो, अ, लोगों को ज्यादा से ज्यादा आकर्षित किया जा सके कि नए नियम एक अप्रैल।
Yes, ये देखें insurance industry as a whole जो सेल्स फोर्स है उनके ऊपर हम छोड़ देते हैं अभी, और कस्टमर के ऊपर छोड़ देते हैं।
अच्छा। अच्छा सर, एक और बड़ा डेवलपमेंट होने वाला है कंपोजिट लाइसेंस का, अ, इंश्योरेंस इंडस्ट्री में, और ये जो है बजट सेशन के अंदर ये बिल, अ, पास हो सकता है, तो LIC कंपोजिट लाइसेंस में आने के बाद ज्यादा फोकस किस सेगमेंट पे करना चाहेगी?
हाँ देखिए, फर्स्ट तो है कि LIC कंपोजिट लाइसेंस जो मतलब डिसीजन लिया जाएगा वो सही समय पर अपना जो बोर्ड है, which is a professional board, वहाँ विचार विमर्श करके सही डिसीजन लेंगे। वो टाइम कंपोजिट में जाएंगे नहीं जाएंगे, उसका कैपिटल रिक्वायरमेंट बहुत सारा चीज है। ऐसा नहीं कि लाइसेंस मिल रहा है तो ये है, बट मुझे लगता है कि जहां अपॉर्चुनिटी मिलेगा निश्चित रूप से LIC जाएगी। In the best interest of LIC all stake holder, policy holder, share holder, सबके हित में अगर है, LIC अगर समझती है कि भाई ये अच्छा है हमारे लिए, तो LIC निश्चित रूप से वो समय पर डिसीजन लेगा, board will take a call.
Sir, आपने board will take a call in interest of share holder, तो उसी में सम-, समझना चाहूंगा आपसे, इंटरेस्ट ऑफ शेयर होल्डर्स और इंटरेस्ट ऑफ पॉलिसी होल्डर्स।
Yes,
Sir, अभी थोड़े पॉलिसी होल्डर्स निराश है, हाँ, तो उनको क्या, कब तक निराशा उनकी दूर हो सकती है?
नहीं अभी देखिए जहाँ तक LIC का सवाल है, देखिए आप जो पूछना चाहते हैं मुझे लगता है कि ये प्राइस को लेके, ठीक है ना, वो जो है उसका बहुत सारा कारण है। हमारा परफॉर्मेंस जो है, जहाँ तक LIC की परफॉर्मेंस है, LIC का वैल्यू क्रिएशन है, मार्जिन है, वो तो आपने देखा पिछले तीन तिमाही में हम लोग धीरे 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 आगे बढ़ रहे हैं। और मैं पूरा आश्वस्त करूंगा हमारे कस्टमर्स, पॉलिसी होल्डर और शेयर होल्डर का, LIC अपना जो कमिटमेंट में उसको निश्चित रूप से पूरा करेगा और इसका निश्चित रूप से असर रहेगा, मार्केट के ऊपर असर रहेगा, मार्केट बढ़ेगा। लेकिन जो है मार्केट बहुत सारा अदर फैक्टर्स भी रहता है, तो that also also depends.
बिल्कुल।
But मैं आशावादी हूं कि निश्चित रूप से पॉजिटिव ग्रोथ होगा।
नहीं सर, उसकी आपने कहा कि आश्वस्त करना चाहते हैं तो उसकी कोई टाइमलाइन भी रहेगी?
धीरे धीरे बढ़ रहा है, आप देखिए क्वार्टरली रिजल्ट आप देखेंगे जो जिस हिसाब से बढ़ रहा है तो हो रहा है।
हाँ,
आज देखिए, आज भी थोड़ा सा ग्रीन में आया है, अच्छा मतलब जो है तो होगा, वो तो फैक्टर है।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया sir, thank you so much.